नमस्ते दोस्तों, हॉबी एक्स्प्रेस में आप लोग का स्वागत हैं। आज हम बनाएंगे जटपट मचली करिए। बिना फ्राइ किये कम तेल में। पहले जाने कि मचली खाने के क्या क्या फायदे हैं। मचली में कैल्सियम, फॉस्फोरस, मिनरल, आइरन ये सब तत्तों पाये जाते हैं। इसलिए मचली को हेल्दी डाइट कहा गया है। मचली खाने से हार्ट अटेक की संभावना कम हो जाती है। गरबावस्ता में मचली खाने से बच्चे का आँक और दिमाग विक्सित होता है। शुगर के मरीज को मचली खाना चाहिए। आर्थराइटिस में ये बहुत फायदेमंद है। इसलिए मचली को हफते में दो दिन अपने बोजन में शामिल करें। आईए अब देखते हैं सामग्री। सामग्री में हम लेंगे एक कीलो मचली। उसे अच्छे से साफ दुल लेंगे। मचली को आटे से दुलने से उसका ताजापन बना रहता है। इसके अलावा तीन चम्मच तेल। मचली में अल्रेडी बहुत तेल होता है। मसालों में हम लेंगे हल्दी आदा चम्मच, मिर्चा एक चम्मच, गरम मसाला डेड़ चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच, और नमक स्वादा अनुसार, कस्तूरी मेती और तेज पत्ता। इसके बाद हम लेंगे तीन टमाटर, टमाटर को हम महीन काट लेंगे, टमाटर डालने से मचली की ग्रेवी का रंग बहुत अच्छा आता है और ग्रेवी गाड़ी बनती है। आरियुवेद के किताब में मसालो में सारे जड़ी बुटी वाले तत्तों पाये जाते हैं। इसलिए मसालो का प्रियोग अपने खाने में अवश्य करें। अब कड़ाई गरम करके तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाने पर उसमें तेज पत्ता और कस्तूरी मेथी डालेंगे। तेज पत्ता और कस्तूरी मेथी जब कड़कने लगे तो उसमें हम एक मिक्सी का जार लेंगे। मिक्सी के जार में तीन कटे हुए प्याज, एक पूरा लहसुन चिला हुआ और अद्रक साथ में तीन खड़ी लाल मिर्च को दरदरा पीसेंगे। ध्यान रहे कि पीसने में पानी का प्रयोग नहीं करेंगे। पानी के प्रयोग करने से प्याज में महक आ जाती है। दरदरा पीसने से प्याज का फ्लेवर बना रहता है। इसलिए मचली में जब भी हम प्याज लहसुन अद्रक का प्रयोग करेंगे तो उसे दरदरा पीस के करेंगे। पीछने के बाद वो किछ इस प्रकार का दिखेगा अब तेल गरम हो चुका है तेज पत्ता कड़क रहा है तो उसमें प्याज लेसुन अद्रक और लाल मिर्च उटा हुआ उसका पेस्ट डालेंगे और उसको बूनना शुरू करेंगे थोड़ी देर बूनने के बाद जो हमने तीन टमाटर महीन काटके रखे थे उस टमाटर को इस पेस्ट में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार डालेंगे मसाले में नमक डालने से मसाला जल्दी और अच्छा बुनता है मसाला भुना है या नहीं इसकी पहचान होती है मसाले से तेल छोड़ना जब मसाला और तेल अलग हो जाए तो आप समझ लें कि मसाला भुनना शुरू हो गया है मसाले को हमेशा धीमियाज पर ही भुने अपने पूरे दिन के खाने में एक बार मसालों को जरूर शामिल करें क्योंकि ये सभी मसाले कोई ने कोई जड़ी बूटी है जो आपकी BP को कंट्रोल करता है आपके शुगर को कंट्रोल करता है आपको हार्ट अटैक के रिस्क से बचाता है अब मसाला धीमे आज पर भून गया है और तेल थोड़ा सा चोड़ना शुरू कर दिया है गाँच गैस को अब और धीमा कर देंगे इस प्रकार से हमारा मसाला पुरी तरह से भून गया है अब वह दुली हुई मचली इसी भूने मसाले में डालेंगे और उसको हलके हातों से चलाएंगे तक ही मचली तूटे नहीं द्यान रहे कि मचली को डखकन डखकर के नहीं पकाएंगे अभी मचली को थोड़ी देर भूनेंगे धीमे आज पर जब मचली का रंग गुलाबी से हलका बूरा हो जाए तो समझिये कि मचली तोड़ी भुन गई है अब इसमें आप अपने अनुसार ग्रेवी के लिए पानी डाल सकते हैं अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो आप जादा पानी डालेंगे अगर आपको गाड़ी ग्रेवी पसंद है तो आप कम पानी डालेंगे मैंने अंदाजन इसमें दो कटोरी पानी डाला है मचली में आठ से नौ उबाल आने देंगे और मचली पकर तयार हो जाएगी उपर से धनिया पत्ती डाल कर इसकी गार्निशिंग करेंगे इस प्रकार आपकी स्वादिस्ट बीना फ्राई किये कम तेल में जटपट फिशकरी तयार है फिश हफते में दो दिन अपने बोजन में जरूर खाएं क्योंकि यह एक हेल्दी डाइट है और अपने आपको स्वस्त बनाएं धन्यवाद अछर आपको स्वस्त बनाएं